दोस्तों, मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी मेरा वीडियो देख रहे हैं तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, जो कि आपको अच्छी तरह से समझ में आएगी।
Welcome friend, welcome to my channel Nagaland genius electronic. दोस्तों कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज आपको हम बताएंगे Microtek 24 into seven inverter के बारे में, जो कि चार्जिंग सेक्शन में प्रॉब्लम होती है उसको हम लोग इसमें करेंगे कि फॉल्ट कहाँ पे, कौन सा लोकेशन में होता है और कौन कौन कंपोनेंट फॉल्टी होने से ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। दोस्तों अगर चार्जिंग की चार्जिंग की एम्पियर ना आए तो सबसे पहले हम लोगों को जो है कि देखना होता है L M three five eight I C, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। L M three five eight I C देखना होता है। इसमें जो कि one two three four, four जो आपका ग्राउंड है, वन टू थ्री जो है ये आपका ओवरलोड सेक्शन के लिए काम करता है। तो मैंने ओवरलोड सेक्शन के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग आगे का प्रीवियस वीडियो भी देख सकते हैं। अब दोस्तों हम इसमें बताएंगे चार्जिंग के लिए। तो चार्जिंग के लिए इसमें आपका पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर आपका चार्जिंग सेक्शन के लिए ये आईसी काम करता है, जो कि ये आईसी ऑपरेशनल एम्पलीफायर है। यहाँ पे देख सकते हैं पिन नंबर एट जो है ये वीसी सप्लाई है, ट्वेल्व वोल्ट यहाँ पे इनपुट होता है। अब दोस्तों हम लोग चलेंगे इसमें मॉसफेट, आप देख सकते हैं मॉसफेट की जो सोर्स होता है उसके बीच में आपको एक शंट देखने को मिलता है, उसी शंट से जो कि सिग्नल जाती है आईसी में। तो आप देख सकते हैं जो शंट के बीच में रेजिस्टेंस लगा हुआ है, एक सिरा पे आपका ग्राउंड है और एक यहाँ से आपका कनेक्शन चला जाएगा सिग्नल चार्जिंग के लिए, वो चला जाएगा। देख सकते हैं आर थ्री रजिस्टर लगा हुआ है, फोर पॉइंट फाइव किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, इसके थ्रू चला जाएगा कहाँ पे, पिन नंबर छः में। देख सकते हैं आप पिन नंबर छः में, और पिन नंबर सेवन से जो कि सिग्नल एम्पलीफाई करते हुए आउटपुट होगी, यहाँ पे आउटपुट होते हुए ये आपका चला जाएगा कहाँ पे, आईसी में। इसके बीच में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है आर फिफ्टीन वन के का, उसके थ्रू आपका चार्जिंग करंट माइक्रो आईसी के पिन नंबर थर्टीन में, थर्टीन में ये कनेक्शन होगा जो कि जीरो पॉइंट नाइन वोल्ट देखने को आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर ये चार्जिंग पीरियड में इतनी वोल्ट नहीं आ रही है तो आपको इस ये सारे कंपोनेंट को वो फॉल्टी के लिए चेक करना है। तो यहाँ पे चेक कर लिए हम लोग, इसके बीच में एक कैपेसिटर लगा हुआ है सी, आगे अगर हम चलते हैं सी सिक्स, ये जो पी एफ ए भी फॉल्टी होने पर आपका चार्जिंग नहीं आएगा, तो इसको भी आप चेक करना होगा।
इसके बीच में आप देख सकते हैं एक रेजिस्टेंस लगा हुआ आर एट, जो कि ये फीडबैक यहाँ पे इनपुट किया गया है। जो आईसी की आउटपुट है उससे फीडबैक चला गया है, देख सकते हैं, फिर इनपुट में कनेक्शन ही चला गया है। तो इसको हम लोग फीडबैक इसको जो कि आर एट है, वन ट्वेंटी किलो ओम्स का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इसके बीच में एक आप देख सकते हैं कैपेसिटर है C five zero point forty seven microfarad का है, सिक्सटी थ्री वोल्ट में है। अगर ये भी अगर फॉल्टी होगी तो आपकी चार्जिंग नहीं आएगी, तो इसको भी आपको चेक कर लेनी है। और आगे हम लोग चलेंगे आर नाइन वन की रेजिस्टेंस है, इसको भी चेक करनी है। अगर ये ख़राब होने पर भी आपका चार्जिंग नहीं आएगा। आर वन रेजिस्टेंस देख सकते हैं फोर पॉइंट सेवन के का है, जो कि ये ग्राउंड ये किया गया है। अगर ये भी ओपन हो जाएगी तो चार्जिंग नहीं आएगी, तो इसको भी आपको चेक कर लेनी है। अब दोस्तों फिर आगे चलेंगे तो इसके बीच देख सकते हैं एक resistance R three one point five kilo ohms का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, जो कि चार्जिंग सिग्नल यहाँ पे इनपुट किया गया है। तो इसी के बीच में देख सकते हैं आप एक resistance R eighty four five point six resistor लगा हुआ है। यहाँ पे एक ये स्विच है जो कि चार्जिंग एम्पियर को आप लोग लिए यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे अगर शॉर्ट होगी तो एम्पियर बढ़ जाएगी और ओपन होगा तो एम्पियर घट जाएगी। तो यहाँ पे आपको चेक कर लेनी है, अगर चार्जिंग एम्पियर कम या फिर ज़्यादा या इंक्रीज और डिक्रीज ना हो रही है तो आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस चेक करना होगा, इसकी स्विच को चेक करना होगा, ठीक है। और दोस्तों आईसी ख़राब होने पर भी आपका ये चार्जिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। आईसी फॉल्ट के लिए भी चेक करें, पिन नंबर फोर जो है आपका ग्राउंड है और ग्राउंड के लिए भी यहाँ पे चेक करना है। और पिन नंबर एट जो है इसमें भी सप्लाई ट्वेल्व वोल्ट आती है, यहाँ पे फाइव वोल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ट्वेल्व वोल्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट को भी चेक करना है, उसके बाद में आप चार्जिंग को आप चेक कर सकते हैं चार्जिंग आ रही है कि नहीं। और एक देख सकते हैं यहाँ पे एक रजिस्टर लगा हुआ है और two one point two kilo ohms का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसको भी आपको चेक कर लेनी है। अगर ये भी ख़राब होगी तो आपको चार्जिंग नहीं आएगी। अब दोस्तों हम सर्किट बोर्ड में चलते हैं, देख सकते हैं ये सर्किट बोर्ड है। तो सर्किट बोर्ड में लोकेशन हम लोग समझेंगे तो जाकर और इजीली रिपेयर इसको कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा इस साइड कर लेते हैं, खींच लेते हैं।
तो फ्रेंड हम लोग यहाँ पे सर्किट बोर्ड में चेक करते हैं, सर्किट बोर्ड में देखते हैं तो जाके और अच्छी तरह समझ में आएगी। तो सर्किट बोर्ड में देख सकते हैं, सर्किट बोर्ड में जो मॉसफेट होता है उसके बीच में एक शंट लगा होता है और एक आपका डायरेक्ट नेगेटिव होता है, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डायरेक्ट ए नेगेटिव है और यहाँ पे शंट के थ्रू यहाँ पे सिग्नल आएगी। रेजिस्टर देख सकते हैं यहाँ पे आर थ्री है, आर थ्री के वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं और उसके थ्रू जाएगी पिन नंबर सिक्स में और पिन नंबर सेवन से सिग्नल आउट होगी एम्पलीफाई करते हुए। और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सिग्नल आउट होते हुए देख सकते हैं। पिन नंबर थर्टीन को जाएगी, यहाँ पे जीरो पॉइंट नाइन देखने को मिलेगा माइक्रो आईसी में।
ठीक है। और यहाँ पे जितने कंपोनेंट्स मैं यहाँ पे दिखाया हूँ, ये अगर चार्जिंग की प्रॉब्लम आए, चार्जिंग की प्रॉब्लम आए तो आपको सब यहाँ पे देखनी होगी। अगर चार्जिंग की प्रॉब्लम आए तो आपको L M three five eight आपको चेंज करनी होगी, ठीक है। उसके बाद में इसके पिन नंबर एट में जो आपकी बीसी सप्लाई होना चाहिए, पिन नंबर फोर में आपका ग्राउंड होना चाहिए नेगेटिव सप्लाई, और पिन नंबर सिक्स में आपका सिग्नल इनपुट होगी। और यहाँ पे सभी कंपोनेंट आपको चेक करने होंगे, जैसे कि यहाँ पे रेजिस्टेंस चेक देख सकते हैं, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस और लगा हुआ है, इसको देख सकते हैं। यहाँ पे रजिस्टर लगा हुआ है जो कि ये चार्जिंग हाई लो के लिए रजिस्टर काम करता है। और आगे देख सकते हैं यहाँ पे सभी रेजिस्टेंस को आपको चेक करनी है, इसमें कोई भी रेजिस्टेंस ओपन हो जाएगी। यहाँ पे एक पीएफ लगा हुआ है, अगर ये पीएफ शॉर्ट हो जा रहा है तो आपको चार्जिंग ना होने की प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सभी कंपोनेंट आपको चेक करने होंगे, तभी जाके ये प्रॉब्लम को शूट आउट कर सकते हैं। और इसमें माइक्रो आईसी की भी प्रॉब्लम हो सकती है, अगर सभी आपको कंपोनेंट सही है फिर भी अगर काम नहीं कर रहा है तो माइक्रो आईसी को आपको चेंज करना पड़ेगा। तो फ्रेंड, इस प्रॉब्लम के लिए जितने मैंने कंपोनेंट दिखाई हैं सभी कंपोनेंट को आपको चेक करने पड़ेंगे, तब जाके ये प्रॉब्लम शूट आउट होगी। तो ये रहा आपका चार्जिंग प्रॉब्लम सेक्शन के बारे में इस वीडियो में मैंने बताया था। तो आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आप लोग बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों बुकिंग स्टार्ट हो गया है, आप लोग बुक मंगवा सकते हैं। ये मैंने इसमें समझाई है और अभी लेटेस्ट जो भी इन्वर्टर आ रहे हैं सभी का आपका डायग्राम मिल जाएगा, प्लस फॉल्ट फाइंडिंग मिल जाएगा, कंपोनेंट कैसे टेस्ट करना है इसमें सभी मिल जाएंगे और बेसिक भी रहेगा उसमें, जो कि कोई भी लेके एक इन्वर्टर, stabilizer, battery charger और इलेक्ट्रॉनिक्स सभी सर्किट को रिपेयर वो कर पाएगा। तो मैंने सभी का उसमें बुक में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप इजीली आप लोग पढ़ के आप लोग रिपेयर कर पाएंगे। और उसका बुकिंग स्टार्ट हो गया है, जो कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपको एक हज़ार पाँच सौ लगेगा। जब जिस दिन बुक जाएगा उस दिन आप लोगों को वन थाउजेंड और देना पड़ेगा, यानी टोटल जो है कि टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बुक है और जो कोरियर चार्जेस लगेंगे वो अलग आपको देना होगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों मेरे चैनल पर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक उसके बगल में नोटिफिकेशन का बेल है उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए।